नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पचपनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार। जी हाँ, 2019 में प्रदान किया गया है। ये मलयालम लेखक हैं akkitam को। इस बारे में बात करेंगे इस वीडियो में, पूरा विस्तार से जानेंगे। अगर चैनल पे दोस्तों नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो आइए बात करते हैं सबसे पहले, जी हाँ, ज्ञानपीठ पुरस्कार की बात करेंगे। इसमें पचपनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार, जी हाँ, ये अभी हाल ही में प्रदान किया गया। मलयालम लेखक हैं akkitam. जी हाँ, इनका पूरा नाम है akkitam अच्युतन नंबूदरी। जी हाँ, मलयालम लेखक हैं। इन्हें पुरस्कार चौ पचपनवा प्रदान किया गया। जी हाँ, इसके पहले प्रदान किया गया था चौवनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार। जी हाँ, ये प्रदान किया गया था अमिताभ घोष को। जी हाँ, अमिताभ घोष जो कि एक इंग्लिश लेखक हैं, जी हाँ, इंग्लिश साहित्यकार हैं, इन्हें प्रदान किया गया था चौवनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार 2018 के लिए। जी हाँ, बात की जाए इस पुरस्कार में तो इस पुरस्कार में कुल 11 लाख रुपए, जी हाँ, 11 लाख रुपए, प्रशस्त, एक वाग्देवी की मूर्ति मिलती है कांस्य की, एक प्रशस्ति पत्र और एक स्मृति चिन्ह। यहाँ कुल चार चीज़ें प्रदान की जाती हैं जिनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिलता है। आगे अगर बात करें तो अब तक, जी हाँ, अब तक akkitam ने कुल लगभग 55 किताबें, जी हाँ, 55 किताबें लिखी हैं और इन्हें पुरस्कार भी मिले हैं। ये पुरस्कार देख लेते हैं। जी हाँ, इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, साहित्य अकादमी पुरस्कार, पद्मश्री पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार और कबीर सम्मान से, और केरल के साहित्य अकादमी पुरस्कार सम्मान से भी इनको नवाजा गया है। यहाँ ज्ञानपीठ पुरस्कार कुल 22 भाषाओं में, जी हाँ, संविधान की 8वीं अनुसूची में वर्णित 22 भाषाओं में ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है। जी हाँ, साहित्य के क्षेत्र में अमूल्य योगदान के लिए ये पुरस्कार प्रदान किया जाता है। जी हाँ, पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार 1965 में, जी हाँ, पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार 1965 में मलयालम लेखक जी शंकर कुरूप, जी हाँ, जी शंकर कुरूप को प्रदान किया गया था। 1965 से ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान करने की शुरुआत की गई थी। स्थापना तो ऐसे 1961 में की गई थी इसकी, ज्ञानपीठ पुरस्कार की। और हिंदी भाषा की अगर बात करें, जी हाँ, हिंदी भाषा में सबसे पहले 1968 में, जी हाँ, 1968 में सुमित्रा नंदन पंत को उनकी कृति थी चिदम्बरा, जी हाँ, चिदम्बरा के लिए सुमित्रा नंदन पंत को 1968 में ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। जी हाँ, ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में भारत में दिया जाने वाला, भारत सरकार द्वारा दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है। जी हाँ, ज्ञानपीठ पुरस्कार। धन्यवाद दोस्तों।